हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे why has phenol higher boiling point than toluene. Phenol का BOILING POINT हायर होता है TOLUENE से, ऐसा क्यों होता है? तो इसमें देखते हैं, ये फिनोल का स्ट्रक्चर बनाते हैं। फिनोल का फॉर्मूला होता है C six H five O H. तो यहाँ पे बेंजीन और इसके ऊपर ओ एच ग्रुप अटैच होगा। ये फिनोल का स्ट्रक्चर है। फिनोल मॉलिक्यूल में इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। जब भी BOILING POINT पूछा जाता है तो वहाँ पर मोस्टली ज़्यादातर केसेस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है। इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो intermolecular hydrogen bonding between two या टू से ज़्यादा मॉलिक्यूल्स के बीच में प्रेजेंट होती है। तो इसमें देख लेते हैं हम स्ट्रक्चर बना के। यहाँ से अदर मॉलिक्यूल है फिनोल का। अब यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एटम के बीच में। तो इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा एसोसिएशन हो जाएगी मॉलिक्यूल्स की। एसोसिएशन होगी मॉलिक्यूल्स की तो ज़्यादा एनर्जी चाहिए हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए। जितनी ज़्यादा एनर्जी हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए चाहिए उतना ही ज़्यादा BOILING POINT हो जाएगा। तो फिनोल का BOILING POINT ज़्यादा है क्योंकि इसमें इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। और TOLUENE में TOLUENE का स्ट्रक्चर होता है इस तरह से C six H five C S three group attach होता है सी एच थ्री। तो यहाँ पर कोई भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बनेगी क्योंकि TOLUENE मॉलिक्यूल में कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम प्रेजेंट नहीं है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाने के लिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है हाइड्रोजन और मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव जो एलिमेंट होता है उसी के बीच में बनता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट हो गया for example nitrogen, oxygen and fluorine. जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होगा उतनी ही स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी।